श्रीलंका को आखिरी ओवर में सात रन की जरूरत होती है। श्रीलंका की तरफ से मैदान पर मौजूद रहते हैं भानुका राजापक्सा और दसुन सनका। वहीं भारत की तरफ से आखिरी ओवर लेके आते हैं अक्षदीप सिंह। ओवर की पहली ही गेंद पर राजापक्सा शॉट खेलते हैं और एक रन बटोरने में कामयाब रहते हैं और अब यहां से पांच बॉल में छह रन की जरूरत होती है श्रीलंका की टीम को। वहीं ओवर की दूसरी गेंद पर सनका भी बड़ा शॉट खेलती है, लेकिन केवल एक रन ही आ पाता है और अब यहां से चार बॉल में पांच रन की जरूरत होती है। ओवर की तीसरी गेंद पर राजापक्सा बड़ा शॉट खेलते हैं, लेकिन इसमें भी बाउंड्री नहीं आ पाता है और भाग कर दो रन ले लेते हैं और यहाँ बराबरी पर मुकाबला आता है क्योंकि तीन बॉल में तीन रन की जरूरत होती है। ओवर की चौथी गेंद पर राजापक्सा शॉट खेलते हैं और एक रन बनाने में कामयाब रहते हैं और इसी के साथ मुकाबला अब बिल्कुल आखिरी लम्हों में चला जाता है क्योंकि दो बॉल में दो रन की जरूरत होती है। बहुत लोगों की उम्मीद थी कि क्या हमें asia cup 2022 का पहला सुपर ओवर देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता। ओवर की पांचवी गेंद पर सनाका शॉट खेलते हैं और दो रन भागने में कामयाब रहते हैं और इसी के साथ यहां पे श्रीलंका की टीम छह विकेट से जीतने में कामयाब रहती है और भारत हार कर asia cup 2022 में सफर समाप्त कर चुकी है।